जय हिंद दोस्तों, welcome back to open study. स्वागत है आप सभी का। एसएससी की तरफ से 2023 के लिए कैलेंडर जारी कर दिया गया है, यानी कि 2022 के बाद अब 2023 में भी भरपूर vacancies, back to back examinations. ध्यान रखना, एसएससी से पंक्चुअल इस टाइम पे कोई भी कमीशन मुझे नहीं दिख रहा है, बिल्कुल मिशन मोड में काम कर रहा है। और भाई साहब, या तो एग्जाम जो है बिल्कुल ऑन डेट है या फिर डेट से पहले है, डिले का कोई चांस नहीं है। तो ध्यान से देखिएगा, जो भी कैलेंडर में यहां पर उन्होंने जो है डेट अनाउंस करी है, आने वाले 2023 में जितनी भी वैकेंसीज अनाउंस होने वाली हैं उनकी एग्जैक्ट यहां पे जो है डेट नहीं दे रखी है, लेकिन जो कमिटमेंट किए गए हैं पिछले 2022 में एसएससी के द्वारा, वो सारे के सारे एकदम पंक्चुअल है, मतलब ऑन टाइम है। तो भाई साहब, एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से tentative calendar of examinations for the year 2023 और 24, यहां पे आप देख रहे होंगे एसएससी जीडी की जो वैकेंसीज हैं जो कि 2022 में अनाउंस हुई थी, इनका एग्जाम होने वाला है जनवरी और फरवरी में 2023 में। ये तो 2022 की हैं दोनों, CHSL और जीडी। इसके बाद MTS की जो वैकेंसीज आने वाली हैं जनवरी 2023 में और इनका एग्जाम होने वाला है अप्रैल में, यानी कि MTS की भी वैकेंसीज आप लोगों की बहुत जल्दी आने वाली है। इसके लिए भी आपके पास टाइम उतना ही है जितने में आप तैयारी कर सकते हैं। उसके बाद सिलेक्शन पोस्ट की भी वैकेंसीज आएंगी। उसके बाद आता है आपका सीजीएल की, combined graduation level, graduate level, इसकी जो वैकेंसीज आने वाली है 2023 अप्रैल में, अप्रैल में इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा और इसका एग्जाम होगा जून जुलाई 2023 में। यानी कि मार्च में तो आपका सीजीएल मेंस होगा 2022 वाला, उसके तुरंत बाद अप्रैल, अप्रैल में आप लोगों की वैकेंसीज आ जाएंगी 2023 सीजीएल की। यानी कि अब जो सीजीएल 2022 की तैयारी कर रहे हैं वो सीजीएल 2023 की भी तैयारी करना शुरू कर दो, बैक टू बैक एग्जामिनेशन है, ठीक है। मतलब अफसोस का कोई चांस है ही नहीं है। एक बार अगर कोई बच्चा फेल हो भी रहा है तो उसके पास बैक टू बैक ऑप्शंस हैं। जो पढ़ने वाले नहीं हैं उनके लिए रोने वाली बात है, लेकिन थोड़ा बहुत भी अगर आप लोग पढ़ने वाले हैं तो आपका सपना सच हो सकता है, सीजीएल में एक अच्छी पोस्ट लेने का सपना। उसके तुरंत बाद CHSL की वैकेंसी है भाई साहब, MTS दूसरी भी आ जाएंगे 2023 वाली, जिसका आपको जून में नोटिफिकेशन मिलेगा, ठीक है। उसके बाद आप लोगों की CPO की वैकेंसीज, पिछली बार CPO की वैकेंसीज नहीं दी गई थी 2019 में, सॉरी 21 में, ठीक है। यहां पर देखो 2022 में भी दी गई है, 2023 में भी CPO की वैकेंसीज है भाई साहब। ये आपकी जुलाई में आपको नोटिफिकेशन मिलेगा 2023 में, मतलब मार्च और अप्रैल में लगभग आपका जो है फाइनल हो पाएगा सिलेक्शन CPO 2022 का। तुरंत 2023 के लिए CPO की वैकेंसीज आ जाएंगी, बैक टू बैक वैकेंसीज है, मतलब भरपूर वैकेंसीज इस बार भी आप लोगों को मिलने वाली है 2023 में। तो भाई साहब अफसोस वाली बात तो कुछ है नहीं है, ठीक है। मिशन मोड में काम चल रहा है एकदम बेहतरीन तरीके से, ठीक है। जेएसओ की वगैरह की ये आपकी वैकेंसीज आने वाली है। फिर स्टेनोग्राफर की भी आएंगे भैया अगस्त में 2023, ठीक है।
Junior Hindi translator, junior translator, इनकी भी वैकेंसीज आप लोगों की अगस्त में आ जाएंगी। मतलब कहने का सारे के सारे एग्जामिनेशंस ऑन टाइम होने वाले हैं और सारे के सारे यहां पर देखो जो है मंथ ऑफ एग्जामिनेशंस भी दे रखे हैं। जैसे यहां पर आपका ग्रेजुएशन लेवल यानी कि ये जो सीजीएल का जो एग्जाम होगा वो जून जुलाई 2023 में हो जाएगा और आपका CHSL का होगा जुलाई अगस्त में, ठीक है। 2023 की बात कर रहे हैं, ये तो 2022 वाला तो अभी हो जाएगा। यहां पर लिखा रखा है ऊपर देखोगे आप, ये रहा सीजीएल का मार्च में हो जाएगा, सॉरी CHSL का मार्च में हो जाएगा 2022 वाला, ठीक है, और 2023 वाला अगस्त में होगा, जुलाई अगस्त में, मतलब बैक टू बैक एग्जामिनेशंस। तो कहने का मतलब एसएससी एस्पिरेंट अगर आप हो, रियल एस्पिरेंट, तो भाई साहब लगातार मेहनत करते रहिए, ठीक है। एसएससी का कोई भी एग्जाम हो, चाहे CGL, CHSL, MTS, GD, stenographer, CPO, कुछ भी हो, मिशन मोड में काम चल रहा है। बस एक बार ठान लो कि मुझे ये वाली पोस्ट चाहिए और मुझे ये वाला एग्जाम देना है, उसी एग्जाम को टारगेट करके पढ़ाई करते रहो। Open Study गुरुकुल से आप लोगों को पूरी तरह से सारी की सारी चीजें प्रोवाइड कराई जा रही हैं, ठीक है। english के लिए तो आप निश्चिंत हो जाओ, आप लोगों को रेगुलर क्लासेस, रेगुलर सीरीज पे सीरीज मिलती जाएंगे, टेंशन मत लेना। अभी हमारे सात दिन सात मैराथन कंप्लीट हो रही है, इसके बाद एक नई सीरीज आने वाली है, ठीक है। नई साल पे हम भी आपके लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज लेकर के आ रहे हैं, ठीक है। चलो तो सभी को गुड लक, खुशियां मनाओ और तैयारी में लग जाओ। नया साल एक और बढ़िया सी खुशखबरी आप लोगों के लिए लेकर के आया, ठीक है। चलो थैंक यू सो मच, जय हिंद, बाय बाय।